हेलो बच्चो टी डवली एस परिवार में आप सभी के स्वागत है बच्चो तो इस क्लास में हम लोग कर रहे हैं क्लास 10th की Mathematics जो की ये क्लास बेसिकली डाक्टर मनोहरे भूक NCRT जो बेज़्ट है उस पे आधारित होती है ठीक है बच्चो तो अभी तक हम लोगोंने प्रस प्रसनावली 3i ठीक है तो आशा करता हूं आप लोगोंने प्रसनावली 3H तक बहुत ही अच्छे से कवर कर लिया होगा और आपकी पढ़ाई में हमारा channel पूरा भी आपके पूरी तरीके से help कर रहा होगा ठीक है तो चलिए आज करते हैं प्रसनावली 3i ठीक है इसमें है कि दिया है समीकरड एक दिया हुआ है आठ एक्स फ्लस पांच वाई बराबर एक जारा को संतुष्ट करने वाले बिंदू के निर्देसांग ग्याद कीजिए ठीक है तो इसको ग्याद करने के लिए हम लोग क्या करने साइड बराबर हो जाता है बायां पक्ष और दायां पक्ष बराबर हो जाता है या अगर इसको हम इस साइड ले जाते हैं इक जारा को तो इधर माइनस इक जारा हो जाता है और बराबर जीरो आ जाता है तो इस समीकरण कमान यक्स और y के किन मानों के लिए सुनने हो जाता है वही निर्देसांग कि इसको संतूष्ट करेगा तो चलिए देखते हैं यक्स और y के लिए 2 और माइनस 1 रखते हैं और यह हम लेफ्ट हैंड साइड को लेका चलते हैं ठीक है तो देखे 8 x कमान कितना है दो तो यह 8 गुड़े 2 प्लस 5 ठीक है y कमान कितना है माइनस 1 रख देते हैं तो 8 दुना का 16 और 5 गुड़े माइनस 1 माइनस 5 यह आ गया एक जा रही है देखे राइट हैंड साइड के बराबर हो गया तो यक्स और y के जो 2 माइनस 1 के लिए राइट हैंड साइड और लेफ्ट हैंड साइड बाया पक दाया पच्छ और बाया पच्छ बराबर है था जो है निर्देसांग 2 माइनस 1 इस समीकरड को संतूष्ट करेगा ठीक है चलिए अगले क्विस्चन के और चलते हैं अगले क्विस्चन के इस में क्विस्चन नंब्र 31 के बात के बाद जो जतने भी bit विश्चनाओं वह सारे bit जाय पको प्छले classes में करवाया जा सुक है और एपि बिलकुल वयसे ही क्विस्चन है इसलिए उन क्विस्चन को मैं नही करवाता हूं guide आपको करने में दिक्कत होगी तो आप comment box में हमें बताइएगा उन question को करवा दिया जाएगा ठीक है तो चलिए question number 12 यह थोड़ा सा अलग लगा इसलिए मैंने इस question को ले लिया ठीक है तो इसमें दिया हुआ है देखिए त्रिभुज के कोडों के बीच एक संबंद दिया हुआ है और इसमें त्रिभुज के तीनों कोड को ग्यात करना है ठीक है तो देखिए इस क्या संबंद दिया है कोड C बरावर 3 कोड B बरावर 2 कोड A प्लस कोड B ठीक है तो हम जानते हैं त्रिफुज के तीनों कोड़ों का यो क्या होता है 180 अंस होता है ठीक है बच्छाँ तो देखें कोड़ A प्लस कोड़ B प्लस कोड़ C बराबर 180 अंस तो यहां से हम कोड़ A प्लस कोड़ B का मान निकालते हैं तो code A plus code B बराबर क्या हो जाएगा code C को साइड लेकर आते हैं तो 180 minus code C तो code C बराबर two देखे अबि यह जो code C यहां से इसको यह बराबर यह बराबर यह है तो इसको इसके बराबर लिख सकते हैं तो इसको ले लेते हैं हम लोग ठीक है code C बराबर two code a plus code b ले ले लेते हैं तो देखे code c बराबर code a plus code b का मान यहां से यहां से इसमें रखते हैं इसकी जगह पे तो 180 minus code c हो जाएगा ठीक है तो दो का गुड़ा कर देते हैं अंदर तो 360 minus two code c तो देखे two code c को इस side ले कर जाएंगे तो code c में जुड़ जाएगा तो three code c बराबर 360 या code c बराबर 360 बटे 3 बराबर 120 आगया code c ठीक है अभी हम code a plus code b बराबर 180 minus code c जानते हैं तो code a plus code b और code c का मान क्या है 120 अंस तो यहां पे हम लोग रख देते हैं code c का मान 120 अंस तो 180 में से 120 घड़ जाएगा तो 60 अंस बच जाएगा ठीक है तो यह देखिए code a plus code b ठीक है यह हमारा इतना बराबर 60 अंस आ गया अब देखिए 3 code b बराबर अभी जैसे इसको हमने अभी इसके बराबर लिया था तो अभी इसको इसके बराबर ले लेते हैं तो 3 code b बराबर 2 code a plus code b लेने पर तो 3 code b बराबर 2 गुड़े अभी हमने निकाला code a plus code b का मान 60 अंस तो इसमें रख दिया 60 अंस ठीक है तो code b बराबर 62 120 बटे 3 हो जाएगा इसको जब भाग देंगे तो आ जाएगा 40 अंस ठीक है और एक चीज हम जानते हैं code a plus code b plus code c का मान 60 अंस तो हमने code b का मान यहां से और code c का मान यहां से इसमें रख दिया तो आपका code a बराबर आ जाएगा 20 अंस इस प्रकार हमारा code a बराबर 20 अंस code b बराबर 40 अंस और कोड़सी बराबर 120 अंस आ गया ठीक है चलिए अगले क्रिस्चन के और चलते हैं क्रिस्चन नमबर 19 और देखिए 12 से जो 18 तक क्रिस्चन है वो आपको करवाए जा चुके हैं पिछले क्लासेज में इसलिए उन क्रिस्चन को स्किप किया जा रहा है ठीक है यह कही क्रिस्च क्रिस्च कोड़ में कुछ चर दिये हुए हैं तो उनको निकालना है कि हमें इंच को सौल्व करके चारों कोडों का इसके मह निकालना ह्ए ठीक है तो द sudden के चक्री चतुरुपुझ की क्या प्रॉपर्टी होती है कि इसके जो आमने सामने की कोड़ होते है थीडिग चयों code A plus code C का योग जो है 180 हो जाएगा या code B plus code D का योग जो है 180 हो जाएगा ये चक्री चत्रभूज का गुड होता है प्रापर्टी होती है ठीक है तो देखे code A plus code C बराबर 100 कोड A का मान इसमें कितना दिया हुआ है 4Y plus 20 और code C का मान माइनस 4X बराबर 180 ठीक है अब देखे इसमें से 4 को common ले सकते हैं हम लोग 4 को common लिया तो क्या बचा देखे चार तो यहां से Y plus 5 minus X बराबर 180 इस 4 को दूसरी साइट लाते हैं तो 180 बटे 4 हो जाएगा ठीक है जब इसको भाग देंगे हम 180 में 4 का तो कितना आजाएगा 45 45 पैतालिस आजाएगा ठीक है अब इस पैतालिस को दूसरी साइट ले कर जाते हैं तो यह minus 45 हो जाएगा यहां आकर तो 5 minus 45 करेंगे तो minus 40 आजाएगा तो हमारा क्या समीकरण बन जाएगा Y minus X minus 40 बराबर 0 इस हमीकरण एक हो गया ठीक है अब चलते हैं कोड B प्लस कोड D बराबर 180 देखिए यह दूसरा कंडिशन लेते हैं कोड B प्लस कोड D बराबर 180 ठीक है जैसे देखिए अभी मैंने बताया कि इसके चक्री चतर बूज में जो है तो एक तो यह वाला मैंने ले लिया था अभी लेंगे यह वाला ठीक है तो इसके इसाब से देखिए कोड B प्लस कोड D बराबर 180 तो कोड B 3Y minus 5 और D minus 7X plus 5 बराबर 180 अभी इसको solve कर लेंगे ठीक है तो 3Y minus 7X minus 180 बराबर 0 आ जाएगा यह हमारा हो गया समीकरड 2 अब समीकरड 1 गुड़ा 3 इन दोनों समीकरड को हल करके X और Y कमान निका लेंगे फिर सभी कोडों में इसको रख देंगे ठीक है तो देखिए समीकरड 1 गुड़ा 3 minus समीकरड 2 गुड़ा 2 ठीक है और दूसरा क्या अगला समीकरड 3 Y minus 7 X minus 180 ठीक है तो यहां 3 Y 3 Y से कड़ गया और 7 X में से 3 X गड़ गया तो 4 X बच गया और प्लस 60 बराबर 0 या X बराबर minus 15 हो जाएगा देखिए जब 60 को दूसरी सैट लाएंगे तो यह minus 60 हो जाएगा minus 60 बटे 4 कितना बच जाएगा minus 15 हो जाएगा ठीक है अब समीकरड 1 में या 2 में Y X कमान रखके Y कमान निकाल लेंगे ठीक है तो समीकरड 1 में रख देते हैं Y X कमान तो देखिए समीकरड 1 में जब Y कमान रखके solve किया हमने तो Y कमान हमारा आगया 25 अभी जो है कोड A कमान निकाल लेंगे देखिए कोड A है 4Y प्लस 20 इसमें Y की जगह पे हम 25 रख देंगे तो हमारा आजाएगा कोड A कमान 120 इसी परकार कोड B कमान निकाल लेंगे कोड C कमान निकाल लेंगे कोड D कमान निकाल लेंगे ठीक है तो चक्री चतरूज के 4 कोड कमान इस परकार से हम लोग निकाल सकते हैं असानी से ये देखिए कोड D कमान 110 डिगरी आया कोड C कमान 60 डिगरी आया कोड B कमान 70 डिगरी और कोड़े कमान 120 टीडी आ गया ठीक है चलिए अगले question के और चलते हैं देखिए अगला question है question number 20 question क्या है कि एक कच्छा के विद्यारतियों को पंक्तियों में खड़ा होना है यदि पंक्ति में तीन विद्यारति अधिक होते तो एक पंक्ति कम होती यदि पंक्ति में तीन विद्यारति कम होते तो दो पंक्तिया अधिक बनती कच्छा में विद्यारतियों की संख्या ग्याद कीजिए ठीक है तो देखिए क्या है कि इसमें इस तरह का question अभी पिछली class में मैंने आप लोगों को करवाया था सेम बिल्कुल ऐसा ही question था वही question है तो इसमें हम लोग क्या मान लेंगे पहले कि एक पंक्ति में विद्यारतियों की कितनी संख्या वो मान लेंगे ठीक है और एक टोटल कितने पंक्ति हैं वो मान लेंगे तो हम मान लेते हैं कि एक पंक्ति में विद्यारतियों की संख्या यक्स है ठीक है और पंक्ती की संख्या वाई है तो कुल विद्यार्थी क्या हो जाएगी तो एक पंक्ती में विद्यार्थी की संख्या गुड़े पंक्तियों की संख्या यानि यक्स गुड़े वाई ये कुल विद्यार्थी की संख्या हो जाएगी अभी पहला कंडिशन क्य कह रहा है देखिए कि पंक्ति में अगर तीन विद्यारती अधिक होते तो हमने विद्यारतियों की संख्या तीन बढ़ा दी और पंक्ति की संख्या ठीक है और एक पंक्ति कम होती तो हमने पंक्तियों की संख्या को एक घटा दी वो कुल विद्यारतियों की संख्या के बराब पर छीरो आ जाएगा यह हैं समीक्रड एक ठीक है अब दूसरा कंडीशन देकिया कह रहा है यदि स्कूल falling में आप दूसद northern 2 कम होते ब्रty में 3 विद्यार्थी इक हैं तो पंग्तियों की संख्या दो अधिक हो जाती ये ढाइज ठीक है इसको अंदर ऐसे घुडा करें बिलोपन विदी से इन दोनों समीक्रड को हल करेंगे और x या और y का मान निकालेंगे इसको जरूरी नहीं है कि आप बिलोपन विदी से ही हल करें आपको जैसे भी हल करना है आपको तीन विदियां बताई गए हैं किसी से भी हल कर सकते हैं लेकिन बिलोपन विदी से हल करना ही आसान होता है इसलिए हम लोग उसी से करते हैं ठीक है तो देखें जब समीकरण एक में दो कगड़ा कर देंगे और उसमें से समीकरण दो को घटा देंगे ठीक है तो यहां से य कमान जो है 4 आ जाएगाई अब कमान समीकरण एक में रख देंगे तो एक्सका मन कैलकुलेट कर लेंगे जो की 9 आ जाएगा तो खल विद्यार्थी की संख्या हो जाएगी 29 गुड़ा 4 तो 36 आ जाएगा आपका खल विद्यार्यार्थी की संक्या ठीक है बच्चो तो इस परकार आपका ये अध्याय थ्री कंप्लीट होता है अब इसके आगे हम लोग करेंगे अगली क्लास में ठीक है अब आप हमारे क्लासेस को ज़्यादा ज़्यादा सेयर करिए और हमारे टेलिग्राम गुरूप से जुड़ते रही है ठीक है ठीक है थैंक्यो बच्चो मिलते हैं अगली क्लास में